हैलो एवरिवाइन वेलकम बेक टू माई अनदर न्यू व्लॉग तो आज के इस लॉग में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि मैं अपने ट्विन बेबीस को मोश्टली क्या क्या ऐसी चीजे हैं जो मैंने खाने में देती हूँ जैसे कि सुबह में मैं कौन सी मील देती हू ईनको दोपहर में मैं क्या देती हूं और डिनर में मैं को क्या देती हूँ अभी न सुबह को टैम हिवा इस ने रागी को थोड़ा सा भून ले घी में और उसके बाद मैंने इसमें घंडा पानी डाला जल्दी जल्दी ताकि उसमें गांठे ना पड़े गुटलिया ना पडर फटा फट से मैं उसको फॉट्र करती रहूंगी चलाती रहूंगी उसके बाद यह रैडी हो जाएगा तो यह रागी रागी बहुत अच्छा ह जाना रख दोसरो जा है तो मेरे चुट ट्विन बेबी थे वह साढ़े पांच या च्छे बजे या फिर साढ़े चुट जाते हैं, साढ़े पांच बजे के बाद ये फोड़ा हो चाते हैं कि हाँ अब ये उठेंगे, उसके बाद जैसे ये उठते हैं तो मैं इनको दूद द अभी में इनको बॉटल ही फीट करा आभी पहले में इनको पंप करके देती थी अभी मैं इनके लिए काव मिल्क जो है वो मैंने शुरू कर दिया तो कि अभी जा रही है छोड़ के हम को कि अज पहने है कुर्दी बजा में येई कि अभी के दो जाओ कर दो थी ये पारो जाओ को कि अभी में इनको पिके बडने बही है वाता है कि अभी में आग Keeping इनके बही है तो सुबह की शुरुवात कुछ ऐसी होते हैं कि अभी मैं यहां पर सुबह में दे रही हूँ मौंग डाल का दलिया और मतलब दलिया मिक्स है इसमें और मौंग डाल पेली वाली मौंग डाल तो मैं और कुछ भी वैजिस जो भी मेरे पास अवेलेबल होती है मैं वो डालके ख दोनों बच्चों को हुआ है cold और जिसके लिए मैं देख रही हूं की कैसी ठीक होता है मैं बताऊंगी अभी आपको last में कुछ remedies भी तो यहां पर गारगी यहां दोनों की अलग-अलग choice है जैसे की केशव मीठा भी खा लेता है और गारगी को मीठा खाना इतना पसंद नहीं ह इसको salty चीज़े जादा पसंद है even कुछ भी जैसे भार का अगर कुछ कभी हम try कर रहे हूं खा रहे हूं और फिर अगर इसको भी try करा दें तो यह बहुत enjoy करती है तो यह है इसको भार का खाना जादा अच्छा लगता है घर के खाने के according तो इन दोनों का इस तरीके से चलत होगा तो यह इवनिंग का टाइम है और मैं यहां पर भी इनको रागी का हलवा बना रही हूँ है यहां पर और वो यह दिन में एक बार बनाती हूँ है तो सुबह या फिर शाम लेकिन जरूर इंक्लूड करती हूँ इनकी डेरी डाइट में गालगी एपल खा रहे है और मतलब तीनों बच्चे खा लेते हैं इसको थोड़ा बहुत चोटे बच्चे जो हैं दो इनों ट्रेंस तो वह भी टेस्ट कर लेते हैं तो इसके लिए रागी है सूजी है दही है इन सब को भीगो कि थोड़ा दित के लिए रख दिया थोड़ा बहुत नमक डाला और बस वेज़िस क्योंकि बेटा नहीं खाता है तो वेज़िस मैश करके मैं दे सकती हो अधरवाइस उसको पता चल जाता है बड़े बेटे को तो यह है तो इस तरीके से मैं के लिए बना दूंगे यहाँ पर पैनकेक मतलब बड़े बेटे के लिए बनाऊँगी तो यह दोनों भ कि थोड़ा बहुत टेस्ट कर लेंगे, ट्राइ कर लेंगे कर लेंगे अपने हेर कट कर लेंगे, थोड़े से नोटी है ना मेरे कनू, मैंने आज आपके लिए क्या बनाई, आप मुझे क्या बोल के गये तो? ममा, मैं, माय, मोय, बर गर बनाई, ममा, किसी करो? ममा, कुछी को किसी करो? अजब जन्ती कह बोलाए इसकोच से? जो है लो गाईस बुल को आख कई जो और क्या है जो मैं इनकी डायेट में इंकलीड गरती हूँ तो दुपहर का टांब है और मैं जिसें कि दुपहर में डालचावल थाहर तो मैं इनको डालचावल भी सुंभव कहते हैज और दोनों फीर दुपहर खाते है कागी माँ पीयोग किस्या माँ पीयो ये कागी ह här और ये केशब और ये दोने माँ बाइ ये कागी के निई बोत्ल अई है किसु आप अपनी बोत्ल में से पीयो तो दोनों बच्चों का रूटेन स्टार्टिंग से लेकर अब तक काफी बार चेंज हुआ है तो अभी जो चल रहा है जैसे वनियर के हो चुके हैं तो अभी का मैं बताते हूं आपको अभी मोनंग में सो कर उठते हैं तब मैं इनको इनको मिल्क देती हूँ जो मैं काउ ο मिल्क कर रहे हैं ध्युक्त Circam ऐध्य यड़ है तो यह है तो तीन से चार बार ही इनको मुल कभी दे रही हूँ जीगंगा मेरा गारगी को क्या रहाँ मेरो गजा गारगी रेडी हो गई है, गारगी मेरी रेडी हो गई है शाम के लिए गूहने के लिए लेकिन मेरी गार की उदास हो रही है उदास हो रही है मेरी गगो उतर के दिखाओ कैसे उतरते हो अच्छे से उतरो ऐसे कैसे उतरोगी घिर जाओगी वैसी तू दर लग गगोता है कैसे उतरो कैसे उतरो iddo व्हाओroot जाल से विल सब्सक्ते बढी यह नोण मेडरी उतरोगी अम उपर जाएंगे ठीकी उपर जाएंगी बुंहगी क्रेंगे डिर्यक है और हुआ केद है गाल पो जो और भी Right में खेल दोड़ देवर कि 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 dispon कैने कम को तीड़ आगई आगए तटार टोड़ देर तो मैं अबी न दस पुझे का सबस का टाइम है बच्चे अभी सो रहे हैं तो मैं अभी उनको सुला कर आई हूं तो कभी भी किसी भी ठाय मुझ सकते हैं तो मैंने यहां पर दबा चड़ाया हुआ है और क्यों चड़ाया हुआ है काम सब कुछ हो चुका है सब काम हो चुका है बट अभी मैं बच्चों के लिए कुछ बनाने वाली हूँ तो मैं भी बना रही बच्चों के लिए यहां पर ब्रून होगी और इसकी खोटली बनाऊंगी जिससे बच्चों को गोल्ड में सब इनका दुखाम हो रहा है तो उसमें इनको बहुत आराम मिले तो मैं यह बना रही हूँ और फिर मैं आपको दिखा रही हूँ तो गाइस पोटली बनाने के लिए यह मैंने यहां पर साफ यह कौटन के यहां पर छोटे-छोटे से कपड़े ले लिए है तो इवी कुल साफ है और इसका मैंने न पूरा यह बंडल रखा हुआ है जो काम आ जाता है तो मैं इसी की पोटली बनाऊंगी तो अभी अजवाइन को मैं थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करें तो अभी थोड़ा अभी बनानी पड़ेगी तो देखो ऐसी दुहा निकल रहा है और कुछ ऐसा टेक्च्च्चर हो गया है तो अभी मैं इसको पोटली बनाके मैं इस तियार कर लोगे इस तरीके से मैंने तयार कर ली यहाँ पर यह अजवाइन की पोटली और यहाँ पर ने एक बात में और एड़ करना चाहूंगी कि लहसुन की अगर कुछ कलिया भी हम अजवाइन के साथ भून लेंगे तो वो बहुत फायदा करेगी तो मुझे याद नहीं रहा तो नेक्स टाइम मैं ट्राइ करूंगी तो भी मैंने जैसी बनाई थी वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ तो मैंने यह अजवाइन की पोटली इनकी नाक के पास रख दी और मतलब जब सुबह उटीना में तो इनको जिसे इनकी बहती हुए नाक से बहुत अराम लगा इत्ती नाक इनकी नहीं बहरी थी और इस पोटली से हलकी गुन-गुनी जब होती तो उससे बच्चे के सिकाए भी कर सकते तो फिर मैंने न की मसाज कर दी हातों पे थोड़ा सा हतेलियों पे लगा दिया दोनों सोरे थे दोनों की आँख न खुल जाए तो बस मैंने ऐसे थोड़ा हलका हलका लगा दिया और इसकी खुश्बू से इसकी गर्महाट से बच्चों के सर्दी में मतलब बहुत अराम लगा है तो अब के साथ